April महीने में इस दिन लगेगा सूर्य ग्रहण। जाने कहां कहां दिखेगा, सूतक काल का समय क्या है, बताएंगे पूरी जानकारी और इन राशियों पर पड़ेगा प्रभाव। होली पर साल का पहला चंद्र ग्रहण लगा था, हालांकि ये भारत में नहीं देखा जा सका था, इस कारण से इसके किसी नियम का पालन भारत में नहीं किया गया। अब कुछ दिन में साल का पहला सूर्य ग्रहण लगने वाला है। धार्मिक और ज्योतिष रूप से ग्रहण को काफी महत्वपूर्ण माना जाता है, इसे अशुभ माना जाता है। तो आइए जानते हैं साल का पहला सूर्य ग्रहण कब लगने वाला है और कहां-कहां दिखाई देगा और किन राशियों पर इसका प्रभाव पड़ेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो कब लगेगा साल का पहला सूर्य ग्रहण? तो साल का पहला सूर्य ग्रहण 8 और 9 अप्रैल की मध्य रात्रि को लगने वाला है। 8 अप्रैल को रात नौ बजकर बारह मिनट से लेकर देर रात दो बजकर बाईस मिनट तक सूर्य ग्रहण रहेगा। बता दें, सूतक काल ग्रहण लगने से 12 घंटे पहले ही शुरू हो जाता है, लेकिन चंद्र ग्रहण की तरह से ये सूर्य ग्रहण भी भारत में नहीं दिखेगा। इसके चलते ग्रहण का कोई भी नियम भारत में लागू नहीं होगा। तो कहां कहां दिखाई देगा यह सूर्य ग्रहण? तो साल 2024 का पहला सूर्य ग्रहण भारत के अलावा Canada, Mexico, United States, Aruba, Bermuda, Caribbean, Netherland और Colombia, Costa Rica, Cuba, Dominica, Greenland, Ireland, Iceland, Jamaica, Norway, Panama, Nicaragua, रूस, Puerto Rico, Saint Martin, Spain समेत दुनिया की जगह पर दिखाई देगा। भारत में ग्रहण का कोई भी नियम लागू नहीं होगा। तो आइए जान लेते हैं ज्योतिष से संबंध इसका क्या है। तो पंचांग के अनुसार चैत्र महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि के अगले दिन चैत्र अमावस्या मनाई जाती है। इस साल 8 अप्रैल को चैत्र अमावस्या है और 9 अप्रैल से चैत्र नवरात्रि का शुभारंभ हो रहा है। ज्योतिष के अनुसार ग्रहण में कोई भी मांगलिक कार्य करने की मनाही होती है। इसके अलावा सूतक काल में भी हर प्रकार के शुभ कार्य की मनाही होती है। कहा जाता है कि ग्रहण के दौरान राहु केतु का प्रभाव पड़ जाता है। तो आइए जानते हैं ग्रहण का राशियों पर प्रभाव। तो साल के पहले सूर्य ग्रहण का प्रभाव सभी बारह राशियों पर पड़ेगा। हालांकि वृषभ, मिथुन, सिंह राशि के जातकों के लिए शुभ रहने वाला है। वहीं मेष, तुला और कुंभ राशि के लोगों को थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत है। तो ये है अहम जानकारी। वीडियो पसंद आए हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।